Protin Chaat हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए इसकी मेकिंग देखते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य दबाएँ ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले वो आप तक पहुँचे। तो मैं इसमें काले चने का प्रयोग करने जा रहा हूँ। काले चने को मैंने चार घंटे पहले भिगो के रखे थे, उसे हम कुकर में डाल रहे हैं। कुकर में डालने के बाद इसमें हम चार कच्चे आलू भी डालेंगे। आलू को भी मैंने अच्छी तरह से धो करके रखा हुआ है। इस आलू का प्रयोग हम चाट बनाने में यूज़ करेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार हल्का नमक देंगे ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। हम इसमें थोड़ी हल्दी भी देंगे ताकि इसमें अच्छा सा कलर आ सके। ये सब कुछ देने के बाद हम थोड़ा इसमें पानी भी ऐड करेंगे ताकि ये जले नहीं और अच्छी तरह से पक सके। अब हम इस पे चूल्हे पे रख देंगे और चूल्हे का फ्लेम हल्का कम पे रखेंगे ताकि ये जले नहीं और अच्छी तरह से पके। इसे हम चार चार सीटी लगाएँगे ताकि ये अच्छी तरह से ये जो चने हैं और वो जो आलू है वो अच्छी तरह से पक सके। ये जो चने हैं पक चुके हैं और मैंने इसका ढक्कन खोल लिया है। अब हम इसमें से सबसे पहले जो आलू है उसे बाहर निकाल करके प्लेट में रखेंगे। ये जब तक सीटी लग रही थी तब तक हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को हमने बारीक काट लिया है। अब इसे आलू को एक एक करके निकालेंगे और चने को भी चेक करेंगे कि वो अच्छी तरह से पके हैं या नहीं। देखिए, हम एक एक करके सारे आलू को बाहर निकाल रहे हैं। अब हम इसमें से चने को चेक करेंगे, चने अच्छी तरह से पके हैं या नहीं। देखिए, ये चने कितने अच्छे तरह से पक करके सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल। अब हम इस चने को प्लेट में निकालेंगे। देखिए, ये चने कितने अच्छे से पक चुके हैं और हमने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च को भी काट लिया है बारीक। अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे। प्लेट में निकालने के बाद मैंने जो इसमें आलू दिया हुआ था बनने के लिए, वो भी आलू अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम इसमें आलू को कट करके देंगे। एक आलू का हम प्रयोग करेंगे एक प्लेट बनाने के लिए। आलू कट करने के बाद हम इस इसमें चॉप्ड प्याज डालेंगे, चॉप्ड टमाटर डालेंगे और हरी मिर्च का प्रयोग करेंगे। इसे डालने के बाद हम स्वाद अनुसार नमक का भी प्रयोग करेंगे ताकि वो खाने में थोड़ी टेस्टी लग सके।
नमक डालने के बाद हम इसमें नींबू का भी प्रयोग कर करेंगे ताकि ये टेस्ट में थोड़ा खट्टा भी लगे। देखिए ये प्लेट अब बिल्कुल तरह, अच्छी तरह से रेडी हो गया है। इसमें जो भी अगर नींबू के बीज गए होंगे उसे हम निकाल देंगे। देखिए ये प्रोटीन सलाद अब बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। चलिए मिल।